Hello and welcome to Dkguru tutorial. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक डिग्री कॉलेज से निकले assistant professor बहाली के बारे में। दोस्तों इस अपडेट को और डिटेल में हम डिस्कस करें उससे पहले मैं आपको एक महत्वपूर्ण अपडेट देना चाहता हूं जो कि कर आया है अनअकैडमी से। अगर आप भी UGC net जे आर एफ का preparation कर रहे हैं तो आपके लिए अनअकैडमी लेकर आया है पेपर वन के साथ साथ पेपर टू का बैच, जहां पे आप अभी ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी को बिल्कुल नॉमिनल फीस पे, जबकि बहुत ही जल्दी अनअकैडमी का जो फीस है या फिर आप कह सकते हैं सब्सक्रिप्शन फी वो बढ़ने वाला है। अगर आप भी चाहते हैं कि कम फी पे UGC net का preparation करें तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अनअकैडमी को, ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी को, क्योंकि वहां पे बहुत ही जल्द फी बढ़ने वाला है सभी के सभी कोर्सेज के। तो आपको बता दें अगर आप अनअकैडमी को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आज ही आप अनअकैडमी के ऊपर जा सकते हैं या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे आपको एक लिंक मिल जाएगा जिसके थ्रू आप क्लिक करके अनअकैडमी को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर ज्वाइनिंग के समय Dkguru Tutorial का referral code D K Guru ten use करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट ऑफ मिल जाता है, यानी कि कुल मिला जुला के अगर देखा जाए तो ओल्ड फी पे भी दस परसेंट का एक्स्ट्रा ऑफ आप पा सकते हैं Dkguru Tutorial का रेफरल कोड यूज करके। वहीं दोस्तों अगर और अधिक आपको जानकारी चाहिए कोर्सेज के बारे में तो यहाँ पे एक मोबाइल नंबर आपको दिख रहा होगा, इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं और अपना सब्जेक्ट से रिलेटेड और जो भी चीजें हैं उन सभी से रिलेटेड आप इंफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। और अधिक डिटेल के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर जाएं। अब चलिए बात करते हैं उस एडवर्टीजमेंट का जो निकल कर आया है दिल्ली यूनिवर्सिटी के देशबंधु कॉलेज से। आपको बता दें ये एक डिग्री कॉलेज है जहां से निकल कर आया है assistant professor पोस्ट के लिए vacancy. आपको बता दें ये vacancy बाईस मार्च दो हज़ार बाईस को निकल कर सामने आया है। यहाँ पे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, उसके लिए आपको इसी एडवर्टीजमेंट में लिंक देखने को मिल जाएगा, यानी कि इस लिंक के थ्रू आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। आपको बता दें इसका official website W W W dot Deshbandhu college dot A C dot in है। इसके ऊपर जाकर के आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड भी कर सकते हैं और फॉर्म भी भर सकते हैं। आपको बता दें ये एडवर्टीजमेंट assistant professor पोस्ट के लिए है। यहाँ पे आप एडवर्टीजमेंट डेट से दो सप्ताह के अंदर फॉर्म भर सकते हैं। अब आप जोड़ के देख लीजिए, बाईस तीन दो हज़ार बाईस को यह एडवर्टीजमेंट निकला है, यहाँ से दो वीक के अंदर आपको इस फॉर्म को भर लेना है। बात करते हैं कौन सा सब्जेक्ट से कितना vacancy निकल कर सामने आया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं डिपार्टमेंट या सब्जेक्ट का नाम, यहाँ पे देख सकते हैं टोटल vacancy और यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी वाइज vacancy. यहाँ यूआर का देखने को मिलेगा, यहाँ एस सी का, यहाँ एस टी का, यहाँ ओ बी सी का, यहाँ ई डब्ल्यू एस का, यहाँ पी डब्ल्यू डी का देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग लगभग सभी विषयों में ठीक ठाक vacancy देखने को मिल रहा है। कॉमर्स में आप देख सकते हैं पांच vacancy है, केमिस्ट्री में सात vacancy है, बोटनी में ग्यारह vacancy है। उसी तरीके से नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको इकोनॉमिक्स में आठ vacancy देखने को मिलेगा, इंग्लिश में vacancy देखने को मिलेगा, हिस्ट्री में तेरह vacancy है, मैथमेटिक्स में बीस vacancy है, फिलोसफी में तीन है। जैसे आप नीचे आएंगे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फिजिक्स में vacancy, पॉलिटिकल साइंस में भी ग्यारह vacancy है, पंजाबी में भी vacancy है, संस्कृत में भी है, सिंधी में भी है, जूलॉजी में भी है। तो कुल मिला जुला के ठीक ठाक vacancy देखने को मिल रहा है। आपका अगर यहाँ पे सब्जेक्ट है तो आप इस फॉर्म को जरूर भरिए। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि आखिरकार इस फॉर्म को कौन वो स्टूडेंट है जो भर सकते हैं, तो यानी कि क्वालिफिकेशन क्या होने वाला है। तो यहाँ पे साफ कर दिया गया है कि वैसे सभी स्टूडेंट इस फॉर्म को भर सकते हैं जिन्होंने अपना मास्टर डिग्री में पचपन परसेंट मार्क्स लाए हों और उसके साथ साथ नेट क्वालिफाई किए हो या PhD हो। यानी कि अगर आप पीजी के साथ नेट हैं तो भी फॉर्म भर सकते हैं, अगर आप पीजी के साथ PhD हैं तो भी फॉर्म भर सकते हैं, अगर आप पीजी के साथ नेट और PhD दोनों हैं तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। जैसे ही आप इस नोटिफिकेशन के नीचे आते हैं यहाँ पे और भी बहुत कुछ आपको देखने को मिलेगा जिसे आप एक बार फॉर्म भरने से पहले जरूर फिल कर लें। दोस्तों आपको बता दें कि ये जो vacancy है ये निकाला गया है यूजीसी रेगुलेशन दो हज़ार अठारह के अकॉर्डिंग। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे PhD जो कर चुके स्टूडेंट हैं उनको एक एडवांटेज दिया गया है मार्क्स में। अब कैसे एडवांटेज मिलेगा वो थोड़ा समझ लीजिए। हम बात कर लेते हैं कि आखिरकार आप इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट कैसे होंगे। यहाँ पे कोई एग्जाम नहीं होने वाला है, डायरेक्ट इंटरव्यू के थ्रू आपका अपॉइंटमेंट होगा। तो आखिरकार आप इंटरव्यू के लिए कैसे शॉर्टलिस्ट होंगे तो उसके लिए यहाँ पे एक क्राइटेरिया दिया हुआ है, इसको आप अच्छे से समझ लो। और यही है यूजीसी रेगुलेशन दो हज़ार अठारह। अब देखिए, अगर यदि कि आपके पास ग्रेजुएशन में अस्सी परसेंट और उनसे अधिक मार्क्स है तो आपको इक्कीस मार्क्स का वेटेज दिया जाएगा। वही अगर साठ परसेंट से अस्सी परसेंट तक है तो आपको उन्नीस मार्क्स का वेटेज दिया जाएगा। वही अगर पचपन परसेंट से लेकर साठ परसेंट के बीच है तो आपको सोलह मार्क्स का वेटेज दिया जाएगा। इसी तरीके से आपका देखा जाएगा पोस्ट ग्रेजुएशन का मार्क्स अस्सी परसेंट से एबव है तो पच्चीस दिया जाएगा, साठ से अस्सी परसेंट के बीच है तो तेईस दिया जाएगा और पचपन से लेकर के साठ परसेंट तक है तो आपको बीस मार्क्स का वेटेज दिया जाएगा। उसी तरीके से अगर आप एमफिल कर चुके हैं और अगर आपका मार्क्स एमफिल में साठ परसेंट से अधिक है तो आपको सात मार्क्स का वेटेज दिया जाएगा और अगर पचपन परसेंट और साठ परसेंट के बीच है तो पांच मार्क्स का वेटेज आपको मिलेगा। अगर आप PhD कर चुके हैं तो आपको पच्चीस मार्क्स का वेटेज दिया जाएगा। चूंकि ये कॉलेज में अपॉइंटमेंट हो रहा है इसीलिए यहाँ पे पच्चीस मार्क्स है। अगर ये यूनिवर्सिटी में होता तो ये मार्क्स होता यहाँ पे कुल तीस। खैर ये कॉलेज है, डिग्री कॉलेज है, जैसे मैंने पहले ही आपको बता दिया, तो यहाँ पे PhD वालों को पच्चीस मार्क्स दिया जाएगा, चाहे वो कितना भी रद्दी PhD क्यों ना किया हो। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पे नेट विथ जे आर एफ अगर आपके पास है तो दस मार्क्स मिलेंगे, यानी कि जे आर एफ पास स्टूडेंट को सिर्फ दस अंक और PhD वालों को पच्चीस मार्क्स दिए जाएंगे। इसके अलावा अगर आप सिर्फ नेट क्वालिफाई हैं तो आठ मार्क्स आपको दिया जाएगा। अगर आपके पास रिसर्च पेपर है, यानी कि अगर जिसके आप रिसर्च पेपर पब्लिश करा चुके हैं, पीयर रिव्यूड में हो, केयर लिस्ट में हो या यूजीसी ओल्ड लिस्टेड में हो, किसी में भी हो, आपको दो मार्क्स ईच पेपर मिलेगा। तीन पेपर तक आपको मार्क्स मिलेगा, टोटल होगा छह मार्क्स। इसी तरीके से अगर जिसके आपके पास टीचिंग एक्सपीरियंस है तो दो मार्क्स ईच ईयर आपको मिलेगा, कुल मिला के दस मार्क्स। उसी तरीके से अगर आपको कोई अवार्ड मिला है इंटरनेशनल या नेशनल लेवल का तो आपको प्रति अवार्ड तीन मार्क्स मिलेगा और अधिकतम आपको तीन ही इस श्रेणी से दिए जा सकते हैं। उसी तरीके से अगर जिनकी आपको कोई स्टेट लेवल अवार्ड मिला है तो उसके लिए दो अंक आपको दिए जाएंगे। अब आप बातों को समझ लो अच्छे से। अब देखो इसमें से जितना भी आपका मार्क्स होगा वही आपका बेसिकली शॉर्टलिस्ट करने का आधार बनेगा। अब सभी स्टूडेंट का इस तरीके से मार्क्स कैलकुलेट कर लिया जाएगा और टॉप जो स्टूडेंट हैं उनको सेलेक्ट कर लिया जाएगा इंटरव्यू के लिए। उनका होगा इंटरव्यू और इंटरव्यू के बाद बेसिकली फाइनल मेरिट पब्लिश कर दिया जाएगा। यहाँ पे कुछ और चीज को क्लियर कर दिया गया है, अगर जिनकी आप एमफिल और PhD दोनों हैं तो भी आपको पच्चीस अंक ही मिलेंगे, यानी कि ऐसा नहीं होगा कि PhD वाले पच्चीस अंक के साथ साथ एमफिल वाला भी मार्क्स मिल जाएगा। अगर दोनों हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ PhD का मार्क्स मिलेगा। इसी वजह से मैं अक्सर कहता हूं बच्चों को कि एमफिल बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि किसी काम का एमफिल नहीं है, सीधे आप PhD कर लो, क्योंकि सीधे आप अगर PhD करोगे तो भी आपको उतना ही मार्क्स मिलेगा और एमफिल विथ PhD रहोगे तो भी उतना ही मार्क्स मिलेगा। नेट जेआरएफ दोनों पास हैं तो भी दस ही अंक मिलेंगे। ये नहीं कि अगर जेआरएफ है तो उसका अलग मार्क्स मिल जाएगा और नेट है तो उसका अलग मार्क्स मिल जाएगा, यानी कि नेट विद जेआरएफ वालों को दस अंक ही मिलेंगे। अवार्ड कैटेगरी से मैक्सिमम तीन ही मार्क्स मिलेंगे। सपोज कीजिए आपको दस अवार्ड मिल गया है, फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको मैक्सिमम तीन मार्क्स ही दिए जाएंगे। और इसी के आधार पे बेसिकली आपका तय किया जाएगा कि आप इंटरव्यू में जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज लिखा है उसके बारे में, और यहाँ पे ये लिखा है कि वैसे एप्लीकांट जिसका एकेडमिक स्कोर पचास से कम हो उनको किसी भी सूरत में शॉर्टलिस्ट किया ही नहीं जाएगा इंटरव्यू के लिए। तो आप एक बार जरूर ऊपर जोड़ करके देख लें, शायद अगर आप नेट पास होंगे तो हो सकता है कि आपका स्कोर टोटल पचास से अधिक इस एक सौ में नहीं जा पाएगा। तो वैसे स्थिति में आप इस फॉर्म को ना भरें, क्योंकि दो हज़ार अठारह रेगुलेशन सीधे सीधे आपको भरने से मना करता है। ओके, चलिए नेक्स्ट हम चलते हैं नीचे। यहां पे आपको देखने को मिलेगा फी, जहां पे आप देख सकते हैं यूआर के साथ साथ ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को पाँच सौ रुपीज फी देना है। वहीं कोई भी फी पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के स्टूडेंट्स को। जैसे आप नीचे आते हैं यहाँ पे आपको और भी बहुत कुछ देखने को मिल जाता है, जिसको आप एक बार जरूर डाउनलोड करके पढ़ लें। अब मैं बात करता हूं कि कहां से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और इस फॉर्म को भर सकते हैं। उसके लिए आपको आना होगा देशबंधु कॉलेज का ऑफिशियल वेबसाइट पे।
जो कि है Deshbandhu college dot A C dot in. जैसे आप यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आपको लेटेस्ट न्यूज देखने को मिलेगा। इसमें आप सीधे चले जाएं, इसमें आपको मिल जाएगा वो नोटिफिकेशन, उनको आप अच्छे से डाउनलोड कर लें। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे उसी नोटिफिकेशन में आपको एक लिंक देखने को मिलेगा। यहाँ पे इस लिंक के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे आप वहां पे पहुंच जाएंगे जहां से आप इस फॉर्म को इजीली फिल कर सकते हैं। तो कुल मिला जुला के अपडेट ये है कि दो हज़ार अठारह रेगुलेशन के चक्कर में UGC net qualify student को ठीक ठाक नुकसान हो रहा है। फिलहाल आप सभी को बस मैं यही कहना चाहूंगा, अगर जिनके आप एलिजिबल हैं तो इस फॉर्म को जरूर भरिए, एक्सपीरियंस के लिए ही सही आप जरूर इंटरव्यू तक जाइए। बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख रहे थे Dkguru tutorial.